नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? तो बच्चों, आज हम एक हिंदी की कहानी सीखने वाले हैं और हमारी कहानी का नाम है Lakkadhara और Pari। तो चलो शुरू करते हैं हमारी कहानी। एक Lakkadhara था, वो रोज जंगल में लकड़ियाँ काटने जाता था। एक दिन वो नदी के पास लकड़ी काट रहा था, तो लकड़ी काटते काटते उसकी कुल्हाड़ी पानी में गिर गई। वो रोने लगा कि अब मेरी कुल्हाड़ी पानी में गिर गई, अब मैं लकड़ी कैसे काटूंगा। इतने में वहाँ एक परी आई और परी ने लकड़हारे से पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? लकड़हारे ने कहा कि मेरी कुल्हाड़ी पानी में गिर गई है, अब मैं लकड़ी कैसे काटूंगा। परी ने कहा कि मैं तुम्हारी मदद करती हूँ। परी ने पानी में डुबकी लगाई और सोने की कुल्हाड़ी लाई। लकड़हारे ने कहा कि नहीं नहीं, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। परी ने फिर पानी में डुबकी लगाई और चांदी की कुल्हाड़ी लाई। लकड़हारे ने कहा कि नहीं नहीं, ये भी मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। परी ने फिर पानी में डुबकी लगाई और लोहे की कुल्हाड़ी लाई। लकड़हारे ने कहा, हाँ हाँ, यही मेरी कुल्हाड़ी है। परी ने लकड़हारे से कहा कि तुम बहुत ईमानदार हो, ये तीनों कुल्हाड़ी रख लो, ये तुम्हारा इनाम है। तो बच्चों, कैसी लगी हमारी कहानी Lakkadhara और Pari? तो बच्चों, ये कहानी आपको घर में प्रैक्टिस करनी है। तो जल्दी ही स्कूल में मिलते हैं। Bye bye.